Hello friends, welcome to my YouTube channel. तो हमारे यूट्यूब चैनल पर आप सभी का स्वागत है। तो आज हम एक बेहद ही महत्वपूर्ण टॉपिक पर बात करेंगे जो काफ़ी सारे स्टूडेंट को हो रहा है। ठीक है, अगर आप Bihar police की तैयारी कर रहे हैं या किसी भी परीक्षा के लिए Running कर रहे हैं और आपकी सांस फूलती है दौड़ते वक्त, तो आज हम आप लोगों के लिए कुछ ऐसे टिप्स बताएंगे जिससे आपका सांस फूलने का बीमारी जो होगा वो आपका बंद हो जाएगा, धीरे-धीरे बिल्कुल कम हो जाएगा और आपका Running भी कुछ ही दिनों में ठीक हो जाएगा और आप परीक्षा के लिए एक अच्छे नंबर ले पाएंगे। ठीक है, तो अगर आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर दीजिएगा, बगल में बेल आइकन का निशान होगा तो उसे भी आप प्रेस कर दीजिएगा ताकि आपको वीडियो का नोटिफिकेशन समय-समय पर मिल सके। ठीक है, फिलहाल हम लोग Running के कुछ टिप्स के बारे में जानेंगे कि क्या है Running के टिप्स। तो वीडियो को शुरू करते हैं, आप वीडियो शुरू से लेकर अंत तक जरूर देखिएगा। दोस्तों, Running में सांस फूलने की समस्या कई लोगों को होती है, इसके कई कारण हैं। तो सबसे पहले आपको कुछ कारण के बारे में समझना होगा कि आखिर क्या कारण है। सबसे पहले आप ध्यान दीजिएगा आपका डाइट में गड़बड़ी होना। ठीक है, जो भी आप भोजन खाते हो तो उसमें बहुत सारी गड़बड़ियाँ होती है। ठीक है, तो बारी बारी से हम लोग डिटेल से समझेंगे। पहले आप पॉइंट्स के बारे में जान लीजिए, आपका डाइट में गड़बड़ी होना। दूसरा आपका पॉइंट है आपका वेट ज़्यादा होना। ठीक है, आपका वेट हद से ज़्यादा है तब भी आपका Running नहीं हो पाएगा। तीसरा आपका कारण है कि पैरों में किसी भी प्रकार का दर्द होना, जैसे सीन पेन हो गया, घुटनों का दर्द हो गया, तो इन सभी दर्द के कारण से आपका Running नहीं हो पाएगा और काफ़ी सांस फूलेगी। ठीक है, और चौथा आपका कारण है आपके बॉडी में इलेक्ट्रल की कमी। ये इलेक्ट्रल क्या होता है मैं आपको डिटेल से आगे बताऊंगा। सबसे पहले आप कारण के बारे में जान लीजिए। तो सबसे पहला कारण है आपका डाइट में गड़बड़ी होना। तो डाइट के गड़बड़ी को हम लोग समझते हैं। ठीक है, तब तक आप वीडियो को शेयर कर दीजिएगा, मैक्सिमम जितना हो सके तो शेयर कर दीजिएगा। तो सबसे पहले आप ध्यान दीजिए कि अक्सर लोग डाइट में गड़बड़ी करके अपना बॉडी का स्टेमिना ख़राब कर लेते हैं, जिससे आपकी सांस फूलती है। जैसे फास्ट फूड खाना, तेल डालडा, घी से बनी कोई चीज़ का इस्तेमाल ज़्यादा करना। अगर आप ऐसे चीज़ों का इस्तेमाल करते हो तो तुरंत ही तुरंत ही आप इसे क्लोज कर दीजिए, बंद कर दीजिए। ठीक है, और एक अच्छा डाइट लीजिए जिससे आपका सांस नहीं फूलेगी। और डाइट से रिलेटेड वीडियो मैं पार्ट टू में बना दूंगा। ठीक है, तो आप उसको भी ज़रूर देखिएगा। फिलहाल हम लोग यहाँ पर रीज़न के बारे में, कारण के बारे में समझते हैं। तो सबसे पहले आपको याद रखिएगा कि फास्ट फूड यानी जंक फूड और तेल से बनी जो वस्तुएँ जो होती है, ठीक है, उन सभी उन सभी को आपको कम कर देना है। ठीक है, नहीं के बराबर ही खाना है। ठीक है, अब हम दूसरे कारण के बारे में समझते हैं जो कि बहुत सारे लोगों को भी हो जाता है। ठीक है, आपका वेट ज़्यादा होना, तो उसे भी हम लोग समझ लेते हैं। ठीक है, वेट के बारे में देखिए, वेट ज़्यादा होने से आपका स्टेमिना काफ़ी कम हो जाता है, जिससे आपका सांस फूलने लगेगा। इसलिए आप वेट ज़्यादा करने वाले कोई भी डाइट मत लीजिएगा। जैसे अभी मैंने आपको जंक फूड के बारे में बताया, ठीक है, तो वो सब का सेवन नहीं करिएगा। अच्छा, मैं एक चीज़ आपको और बता देता हूँ कि केला दूध ज़्यादा मत खाइए। फ़िलहाल जो Running कर रहे हैं केला दूध मत खाइएगा, ठीक है, उतना नहीं खाइएगा, ठीक है, हद से ज़्यादा मत खाइएगा केला दूध, क्योंकि आपको पता होगा केला दूध खाने से आपका ताकत तो बढ़ता ही है, वजन भी बढ़ता है, ठीक है। अब Running करने के लिए केला दूध खाना चाहिए, पर इसका इस्तेमाल कैसे करना चाहिए इसका वीडियो में आ, आ, आगे मैं आपको बता दूंगा, ठीक है। तो फिलहाल आपको कुछ कम खाइएगा, ठीक है, केला दूध का सेवन कम करिएगा, ठीक है। तो ये रहा आपका वेट से संबंधित, ठीक है। अब हम लोग तीसरा पॉइंट समझते हैं जो कि काफ़ी महत्वपूर्ण पॉइंट भी है, इसे भी आप ध्यान दीजिएगा। पैरों में दर्द के कारण भी Running ख़राब हो जाता है, ठीक है। अक्सर लोग पंजों के दर्द, सीन पे सीन पेन दर्द, घुटने का दर्द से परेशान होते हैं, इससे भी आपका Running पर काफ़ी असर पड़ता है। तो आप अपने पैरों पर ध्यान रखिए। आपको फिगर में कुछ दिख रहा होगा, मैं अगर आपको दिखाऊं, देखिए यहाँ पर दिख रहा होगा सीन स्प्लिंट पेन, यहीं पर आपका सीन पेन जो होता है, ठीक है, वो आपका हो जाता है, ठीक है। तो अगर आपके पैरों में दर्द है तो फ़िलहाल आप आराम करिए, ठीक है। तो सीन पेन वगैरह में ज़्यादा आप हाई जंप वगैरह ये सब करने की कोशिश मत करिएगा ज़्यादा, ठीक है। तो अब हम समझते हैं लास्ट पॉइंट के बारे में, ठीक है। और वो आपका लास्ट पॉइंट क्या है, आपके बॉडी में इलेक्ट्रल की कमी होना। अब मैं आपको बताता हूँ कि ये इलेक्ट्रल क्या होता है। अब इलेक्ट्रल क्या होता है, ठीक है, दरअसल इलेक्ट्रल शरीर में पानी की कमी को कहते हैं। आप ज़रूरत से ज़्यादा पानी पीजिए, ठीक है, ज़्यादा पानी का सेवन करिए, ठीक है, जिससे आपको इलेक्ट्रल की कमी नहीं हो पाएगी, ठीक है। आप उसके जगह पर नींबू पानी का भी सेवन कर सकते हो, ठीक है। आपके शरीर में पानी ज़्यादा होने से आप एनर्जेटिक महसूस करेंगे, सांस फूलने की समस्या नहीं होगी, तो पानी आप ज़्यादा पीजिएगा, ठीक है। आप टाइमिंग बना लीजिएगा कि सुबह, दोपहर, शाम, रात, इस तरह से आप टाइमिंग बना लीजिएगा। तो दोस्तों यही थे आपके चार रीज़न, चार कारण जिसके कारण से आप अपना दौड़ को, Running को एक एक बेहतर रूप दे सकते हो, ठीक है। तो इन चार कारणों को आप ध्यान से समझ लीजिएगा, ठीक है। और एक और फिजिकल से संबंधित एक और वीडियो मैं लाऊंगा, तो उसे भी आप ज़रूर देखिएगा। और मैक्सिमम हो सके तो आप जितना शेयर कर दीजिएगा अपने फ्रेंड्स के बीच में, ठीक है। तो मैं वीडियो आपको यहीं तक रहने देता हूँ। I hope आपको ये वीडियो समझ में आया होगा। चारों कारणों को आप ध्यान से समझ लीजिएगा, ठीक है। सीन पेन वगैरह में ज़्यादा मत दौड़िएगा, ठीक है। हाई जंप ज़्यादा मत करिए, ठीक है, क्योंकि अब वो आपको नुकसान दे सकता है, ठीक है। तो फिलहाल हम लोग वीडियो यहीं तक रहने देते हैं। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।